हेलो बच्चा लोग, प्लीज़ टेंशन मत लो, आपकी एग्ज़ाम्स आ गई हैं बहुत ज़्यादा नज़दीक। इसके लिए हम भी मेहनत कर रहे हैं और आपको भी हमारा सपोर्ट करना पड़ेगा और मेहनत भी करनी पड़ेगी। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि 10 ऐसी mistakes जो आप एग्ज़ाम में करते हो और उस mistakes को आपको नहीं करना है, अवॉइड करना है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा इस पूरे वीडियो को। First, not reading the question paper properly. आपके हाथ में question paper आता है, आप एकदम से पैनिक कर जाते हो, है ना। तो आपको वो चीज़ नहीं करनी है। आपको सबसे पहले पूरा का पूरा question paper देखना है। लेकिन कुछ बच्चों का ऐसा होता है कि जब वो पेपर देखते हैं तो सपोज़ करिए कि क्वेश्चन नंबर वन उन्हें आ रहा है लेकिन क्वेश्चन टू नहीं आ रहा है, तो उसके चक्कर में वो क्या करते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू के ख्यालों में रहते हैं और क्वेश्चन वन नहीं करते। मतलब यही बात हो गई ना कि थाली में आपके जो पदार्थ रखे हुए हैं उन्हें आप नहीं खा रहे हो, लेकिन आपको ख्वाहिश है कि हमें पनीर पकौड़ा मिल जाए, ठीक है। तो उस लालच में जो आपके थाली में पदार्थ हैं वो भी चले जाते हैं, ठीक है। तो ये नहीं करना है आपको, लेकिन आपको question paper एक बार अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि कभी-कभी जो निगेशन वाले वर्ड्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल not, never, ठीक है, ये सारे जो वर्ड्स होते हैं उनमें क्या होता है कि बच्चे जो हैं उसको नज़रअंदाज हो जाता है उनसे, वो करते नहीं हैं लेकिन हो जाता है। मेरे साथ भी बहुत बार हुआ है और बहुत सारे लोगों में देखा भी गया है कि जो निगेशन वाले वर्ड्स होते हैं वो हमारे आँखों से नज़रअंदाज हो जाते हैं। इसके लिए आपको क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ने हैं। Okay, now tip number two is get stuck on one tough question. आप क्या करते हो, आपको एक क्वेश्चन नहीं आ रहा, for example question number three is tougher than the question number stuck on one tough question. आप क्या करते हो, आपको एक क्वेश्चन नहीं आ रहा, for example question number three is tougher than the question number five. Okay, तो आप क्या करोगे, पहले क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया, अब आपको नहीं आ रहा है, अरे नहीं आ रहा है तो लीव it, जब टाइम मिलेगा वी विल डू दैट. लेकिन आपको क्वेश्चन नंबर फाइव आ रहा है ना, तो जो चीज़ नहीं आ रही है उसके वजह से जो आ रहा है वो भी आपका छूट जाएगा। इसके लिए एक ही क्वेश्चन को लेकर पकड़ के बैठना नहीं है, ठीक है। आपको दूसरे क्वेश्चन में मूव ऑन करना है और उसे लिखना है। एक बंदी चली जाती है लाइफ से, एक बंदा या बंदी चली जाती है, तो क्या आप उसको लेकर बैठे रहते हो क्या ज़िंदगी भर? नहीं ना, मूव ऑन करते हो ना, दूसरी पटा लेते हो, इट्स ओके, ठीक है। थर्ड वाला, making basic spelling and grammar errors. आप पैनिक करते हो, इस वजह से आपकी स्पेलिंग मिस्टेक होती है। बहुत बच्चे एकदम सिली सिली, जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट की स्पेलिंग, गवर्नमेंट की स्पेलिंग में बहुत एरर हो जाता है, इसलिए हमेशा, अभी तो ऑनलाइन लेक्चर्स, ऑनलाइन का ज़माना आ गया है, तो लोग व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, जो भी सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं, they are using shortcuts for everything. Because के जगह पर यहाँ पर आप एग्ज़ाम में कभी सी ओ जेड या फिर बी सी ओ जेड लिख कर आ जाओगे। सो ये आपका एग्ज़ाम है, you are not chatting with the examiner, okay, you are not chatting with them, ठीक है। जो आप शॉर्टकट्स लिखेंगे, तो अभी से आपको ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी है, शॉर्टकट्स नहीं लिखना है, एंड का सिंबल बनाकर आ जाएँगे, no, this is your exam, okay. और इसी सारी सिली सिली चीज़ों में आपके मार्क्स कट जाते हैं और बच्चे को लगता है कि हमने आंसर सही लिख कर आया है। तो आंसर सही हो भले से, लेकिन if you have done spelling और ग्रामर का mistake, you will not get marks, okay, clear. Now tip number 4 is writing an answer without plan. अभी writing an answer without plan, what does it means? आप क्या वहाँ पर प्लान नहीं करोगे, लेकिन आप अभी से जो हम सैम्पल पेपर्स प्रोवाइड करते हैं या फिर जो आपका टेस्ट वगैरह होता है उसमें आप प्लान करोगे कि आपको आंसर, आप क्या वहाँ पर प्लान नहीं करोगे, लेकिन आप अभी से जो हम सैम्पल पेपर्स प्रोवाइड करते हैं या फिर जो आपका टेस्ट वगैरह होता है उसमें आप प्लान करोगे कि आपको आंसर कैसे लिखना है। अगर आपको चाहिए तो मैं आपके लिए आंसर्स कैसे प्रेजेंट किया जाता है उसका एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, तो आप टेंशन मत लीजिए। तो वो एक वीडियो आपको मिल जाएगा, डोंट वरी। उसमें इंट्रोडक्शन होता है, फिर कंक्लूजन, जो भी जैसा जो भी रहता है, I will discuss it later on. If you want please do comment. Now अभी हमारे पास जो है कि आंसर आप कैसे लिख कैसे लिख सकते हो, तो to answer the exam questions effectively it's important to have a structure for your answer in mind before you begin. जैसे for example open ended question कुछ पूछ लिया है कि एक्स वाई जेड गया और एक्सीडेंट हो गया, नाउ ब्लीड हो रहा है, अब क्या करेंगे? तो आपको वो सारी चीज़ें प्लान करना है। तो प्लान करने के लिए आप आधा घंटा लगा देंगे तो अपना एग्ज़ाम लिखेंगे कब? तो यही सारी चीज़ें मैं आपको एक वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको वो चाहिए तो प्लीज़ जाकर कमेंट करिए, ठीक है। Now tip number 5 is forget to draw diagrams in needed answers. For example biology का एग्ज़ाम होता है और आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिल जाए, लेकिन डियर नो, बायोलॉजी के एग्ज़ाम में आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप आंसर के साथ डायग्राम भी ड्रॉ करें, भले से वहाँ पर मेंशन नहीं है तो क्या हुआ, you have common sense, you need to score a good marks, you have to do something extra.
हर बच्चा आंसर लिख कर आता है, but if you want to score good marks you have to do extra, ठीक है। तो जिसमें कोई डायग्राम नीडेड है वो आप प्लीज़ बनाइए, और अगर आपको उस डायग्राम की लेबलिंग्स नहीं आती अच्छे से तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की कोशिश मत करिए, नहीं तो जो आता है उसमें भी मार्क्स नहीं मिलेगा। Okay, now tip number six is for now tip number six is forget to check paper properly before submitting. आपको हमेशा बोला जाता है, आपके टीचर्स भी बोलते होंगे कि जब एग्ज़ाम ख़त्म होने के दस मिनट पहले से ही आपको क्वेश्चन नंबर्स चेक करने हैं कि मैंने राइट लिखा है या नहीं, प्रॉपर ऑर्डर चेक करना है पेपर का कि प्रॉपर अटैच किया है कि नहीं। लेकिन बच्चे जो हैं भूल जाते हैं, सारी चीज़ें एक बार चेक करनी होती हैं कि कहीं स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं किया। तो आग जो बचे हुए दस मिनट होते हैं आप उसमें वो कर सकते हो और आपको करना ज़रूरी है, ठीक है। Seventh point is avoid leaving the easiest question until last. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप सोचते हो जो सबसे इजी क्वेश्चन है वो हम लास्ट में करेंगे, no, this is not done. सबसे इजी क्वेश्चन है, आप उसे कर दीजिए, नहीं तो आप भूल जाएंगे और टाइम अगर नहीं रहा तो फिर आपको जो आ रहा था वो आप लिख ही नहीं पाएंगे। जिस किसके चक्कर में जो आपको नहीं आ रहा था। वही बात हो गई ना, हाथ में चॉकलेट है लेकिन चाहिए आइसक्रीम, तो बाद में आइसक्रीम भी नहीं मिली और चॉकलेट भी हाथ से चली गई, ठीक है। एट्थ पॉइंट जो है टेकिंग टू मेनी ब्रेक्स। आप एक तो एग्ज़ाम हॉल में अगर जाएंगे तो आपको ब्रेक्स तो नहीं ही मिलता है, लेकिन बार बार पानी पीना, बार बार आ, कुछ ट्रिगर हो जाना कि मेरे को वॉशरूम जाना है, ऑल that, तो ये सारी चीज़ें आप कंट्रोल करिए। जैसे फॉर एग्जांपल आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होता है साढ़े दस ग्यारह के बीच में, तो आप अभी से आदत डालिए कि ग्यारह से दो के बीच में आप कहीं वॉशरूम, पानी वगैरह ये सब नहीं पियेंगे, नहीं जाएंगे वॉशरूम, ठीक है। तो आपकी हैबिट डेवलप होगी, ठीक है। Now next point, ninth point is forget to watch the time. लिखते जाते हो, लिखते जाते हो, लिखते जाते हो, दो मार्क्स का क्वेश्चन है, रामायण लिख रहे हो, और जो तीन मार्क्स के क्वेश्चन है, चार मार्क्स के क्वेश्चन है, वो बचे हुए हैं और आप अप-, अपना लिख रहे हो, अपने ही सुर में हो, टाइम भी नहीं देख रहे हो कि कितना है। तो एक टाइम मैनेजमेंट की जो स्किल है आपके पास होनी चाहिए जब भी आप पेपर लिखने जाते हैं। I will make one video on time management too, don't worry. ठीक। Now tenth point is if possible avoid bad handwriting. अगर पॉसिबल है आपसे तो बहुत बेकार हैंड राइटिंग मत लिखिए जिससे एग्जामिनर को बहुत चिढ़ हो, ठीक है। तो अगर मैं एग्जामिनर होती तो मैं भी, अ, जो बैड हैंड राइटिंग है उस पर मार्क्स नहीं देती, क्योंकि मेरा दिमाग तो ऐसे ही गर्म होता है और फिर मैं वो राइटिंग देखकर और ही मेरे को पता नहीं कैसे कैसे ख्याल आने लगते हैं।
नाउ तो अपने राइटिंग पे थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट लाइए, सैम्पल पेपर सॉल्व करिए जिससे आपकी राइटिंग फास्ट हो जाए और थोड़ी सुधर भी जाए एग्ज़ाम आने तक, ठीक है। अभी तो थोड़ा टाइम है, चाहोगे तो हो सकती है, ठीक है। अब बोलोगे कि मैम <laughs> दस साल ग्यारह साल से कर रहे हैं, नहीं हो रहा, अब क्या होगा, लेकिन अगर करना चाहो तो सब कुछ मुमकिन है, ठीक है। एंड इलेवेंथ टिप जो मैं आपको देने वाली हूँ, इट्स अ बोनस टिप कि जब तक आपको आप अपना पेपर नहीं लिख पा रहे हैं तब तक आप दूसरे को हेल्प मत करिए। मतलब कि पता चला कि आप अपना टाइम दे रहे हैं दूसरे को, आपका पेपर कंप्लीट नहीं हुआ लेकिन आप दूसरे का पेपर कंप्लीट करने में लगे हुए हैं, ठीक है। तो इतने दाता मत बनिए। और आपने सुना ही होगा कि self help is the best help. आप बोलोगे मैम आप तो बोल रहे हैं मेरा फ्रेंड फेल हो जाएगा। अरे फ्रेंड क्यों फेल हो जाएगा, उसको भी बोलो ना पढ़ने के लिए, वो नहीं पढ़ सकता क्या, ठीक है। तो को, कोई भी ऐसा आप बोलोगे कि अरे मैम पीछे लड़की बैठी थी तो उसको तो हेल्प करना ही पड़ेगा। नहीं बच्चा, लड़की हो लड़का हो कोई भी हो, आपका फ्यूचर, आपका जो पेपर है, आपके जो मार्क्स हैं, उनसे ही ब्राइट होने वाला है, समझ में आया? तो इन सारे मामलों में से दूर रहिए और पढ़ाई करते रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। आपको वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, स्टडी मटेरियल वहाँ पर मिलता है आपको, फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। Thank you very much.